अंजलि, आप हमें अपने बारे में बताइए।
सर मेरा नाम अंजलि है और मेरे नाम का मीनिंग है डिवाइन ऑफरिंग। सर मैं अपने नाम के ही अनुरूप हूँ क्योंकि मैं भी रिलीजियस एंड हेल्पफुल हूँ। सर मैं सोनीपत हरियाणा से बिलोंग करती हूँ, जिसे एजुकेशन हब भी कहते हैं। सर मैंने अपनी ग्रेजुएशन महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी से पास आउट की है। फ्रॉम माय स्कूलिंग मैंने हमेशा फर्स्ट डिवीज़न प्राप्त की है। सर माय हॉबीज़ आर मुझे पॉजिटिव और सक्सेसफुल लोगों से मिलना अच्छा लगता है। लोगों से मिलना, बच्चों से मिलना, उनको नॉलेज देना और उनसे नई चीज़ें सीखना, नए कल्चर के बारे में जानना मुझे अच्छा लगता है। सर मैं बैंकिंग सेक्टर में अपना करियर बनाना चाहती हूँ क्योंकि I am confident girl and I am competitive girl and I love challenges. Sir my strengths are I am confident and punctual girl. Sir मैं टीम स्पिरिट हूँ क्योंकि मुझे ऑनेस्टी और डिसिप्लिन के साथ काम करना बहुत अच्छा लगता है। I am sure कि मैं अपनी टीम के साथ ऑनेस्टी एंड डिसिप्लिन के साथ सबको साथ लेके काम करूँगी। सर मुझे मेरे फ्रेंड्स वर्सेटाइल भी बोलते हैं क्योंकि I am adjustable person. Thank you sir.
Anjali, आप rrb में क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं?
Good morning sir. Sir मैं rrb में क्यों आना चाहती हूँ? सर मैं ऐसे तो सभी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रही थी, सभी बैंकिंग एग्ज़ाम्स की, लेकिन लकीली मेरा सिलेक्शन rrb में हुआ। और सर मेरे लिए ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि मैं खुद रूरल एरिया में पली बड़ी हूँ। और सर मेरे लाइफ के पाँच साल का प्लान है। सर फर्स्ट ऑफ ऑल मैं खुद को पीओ स्केल वन में की पोस्ट पे देखना चाहूँगी और कम से कम समय में सक्सेस की लैडर पर चढ़ना चाहूँगी और इन फ्यूचर भी ऑनेस्टी से ही वर्क करूँगी। और सर, सर अगर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो सर फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने इसके लिए बहुत स्ट्रगल किया है और मैं I am confident कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन अगर अनफॉर्चुनेटली मेरा सिलेक्शन नहीं होता है तो sir I will work upon it और मुझे अपनी कमियों के बारे में पता चलेगा, जिससे नेक्स्ट टाइम मैं अप, अपनी उन कमियों को दूर करके Interview में आऊँगी। अकेले काम करना पसंद है या टीम स्पिरिट में? तो सर अगर if it is necessary to work alone तो सर मैं I am ready, मैं अकेले काम करूँगी। लेकिन मेरा मानना है कि अगर हम टीम में काम करते हैं तो हम अच्छे से आउटपुट देंगे, अच्छे से वर्क करेंगे एंड स्ट्रेंथ डेवलप होगी और बहुत एक तरीके से बहुत अच्छा वर्क होगा sir. Unity is a strength. Thank you sir.
आप हमें new education policy के बारे में बताइए।
New education policy. New education policy first time 1968 में इंदिरा गांधी जी के टाइम पे आई थी और सेकंड टाइम ये 1986 में राजीव गांधी जी के टाइम पर और अभी 2020 में नरेंद्र मोदी जी के टाइम पर, जिसके चेयरमैन कस्तूरी रंगन जी हैं, जो हमारे इसरो के फॉर्मर चेयरमैन भी रह चुके हैं। सर, इसमें फाइव थ्री थ्री फोर का फॉर्मूला यूज़ किया गया है। फाइव मतलब फाउंडेशनल, जिसमें प्री से लेके सेकंड क्लास तक के बच्चों को इंक्लूड किया गया है, जिन्हें के लिए मदर टंग में बात करना या फिर मदर टंग के ज़रिए उन्हें सिखाना बहुत कंपलसरी किया गया है। क्यों, और इसमें प्ले स्कूल के ज़रिए यानी कि प्ले के थ्रू बच्चे को सिखाया जाए और इसमें आंगनवाड़ी और प्री स्कूल को भी इंक्लूड किया गया है। सर, इसमें एग्ज़ाम्स नहीं होंगे। और सेक सर थ्री का मतलब है प्रिपरेटरी स्टेज, जिसमें थर्ड फोर्थ फिफ्थ के बच्चों को इंक्लूड किया गया है, जिनके लिए Hindi as a subject compulsory है। और सेकंड थ्री का मतलब है सर मिडिल स्टेज, जिसमें सिक्स सेवन्थ एट्थ के बच्चों को इंक्लूड किया गया है और इसमें रीजनल लैंग्वेज कंपलसरी है और वोकेशनल वर्क। महात्मा गांधी जी ने कहा था कि बच्चों को ऐसी शिक्षा दी जाए जो हाथ से की, की जाए और उसे आज फॉलो किया गया है कि जिसमें बच्चे का इंटरेस्ट होगा वो वो चीज़ कर सकता है। और सर जो फोर है उसके लिए प्राइमरी स्टेज प्राइमरी स्टेज जिसमें एट्थ क्लास से अबोव के बच्चों को इंक्लूड किया गया है और इसके लिए वो फॉरेन लैंग्वेज कंपलसरी की गई है as a subject. Sir MHRD का जो ministry of human resources development थी, इसका नाम बदलकर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन किया गया है। इसके थ्रू जिनकी एजुकेशन पहले छूट गई थी तो वो ओपन स्कूल को पॉलिसी लागू की, जिसमें वो अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकता है और नो डिफरेंस बिटवीन स्ट्रीम। अगर किसी बच्चे के पास बायो है तो वो उसे ये पूरी चॉइस है, ये पूरी फ्रीडम है कि वो आर्ट्स के या जैसे हिस्ट्री में इंटरेस्ट है तो वो वो सब्जेक्ट चूज़ कर सकता है। और सर इसमें इसमें कंप्यूटर कोडिंग सिक्स क्लास से सिखाई जाएगी और इंग्लिश को एज ए सब्जेक्ट लिया गया है, not as a language. Sir, right to education act जो एक अप्रैल 2010 को आया था और हमारे आर्टिकल 21 के अंडर में आता है। इसमें पहले जो बच्चों के लिए एज लिमिट थी वो सिक्स टू फोर फोर्टीन थी, सिक्स छः से चौदह साल तक के बच्चों के लिए एजुकेशन कंपलसरी थी, जिसे अभी बढ़ाकर तीन साल से अठारह साल तक किया गया है। और सर जो डिग्री है उसमें जैसे हम फर्स्ट ईयर में हैं तो हमारी फर्स्ट ईयर की डिग्री भी वैलिड होगी। फर्स्ट ईयर में हमें सर्टिफिकेट दिया जाएगा, सेकेंड ईयर में डिप्लोमा दिया जाएगा, थर्ड ईयर में हमें डिग्री दी जाएगी और फोर्थ ईयर में हमें रिजल्ट सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इससे किसी भी बच्चे का कोई एक साल वेस्ट नहीं होगा। अगर उसने तीन साल तक किया तो उसे थर्ड सर्टिफिकेट ज़रूर मिलेगा और वो वैलिड होगा।
आप सोनीपत से बिलोंग करते हैं, हमें कुछ सोनीपत के बारे में बताइए।
सर, सोनीपत को बारह बारह बाईस दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को रोहतक डिस्ट्रिक्ट से अलग किया गया था। इसका पुराना नाम स्वर्णप्रस्थ है। सर, इसे एजुकेशन सिटी भी कहा जाता है और इसे साइकिल सिटी भी कहा जाता था क्योंकि यहाँ पर एटलस साइकिल का कारखाना था। और सर, इसको यहाँ की मुख्य फसल गेहूँ, धान, बाजरा हैं और यहाँ की मुख्य नदी यमुना नदी है। सर, कहा जाता है कि जब पांडवों ने युद्ध को रोकने के लिए पांच पंथों की मांग की थी, उनमें से एक सोनीपत भी था। और सर, यहाँ पे जो होशियार सिंह है, जिन्हें परमवीर चक्र मिला था, उन वो भी सोनीपत से ही बिलोंग करते हैं।
किसान बिल के बारे में बताइए।
किसान बिल किसान बिल का समर्थन हमारे खाद्य प्रसंस्करण विभाग के मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने किया था, लेकिन इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और ये शिरोमणि अकाली दल से पंजाब से बीजेपी के समर्थन में चुनाव लड़ती हैं। किसान बिल में तीन बिल को पास किया गया है। पहला है कृषि व्यापार वाणिज्य विधेयक, दूसरा है मूल्य आश्वासन पर किसान समझौता और कृषि विधेयक 2020, तीसरा है आवश्यक वस्तुओं पर किसान संशोधन। ये एक्ट पहले का ही है, उन्नीस सौ पचपन में लाया गया था, लेकिन अब इसमें कुछ संशोधन किए गए हैं। उन्नीस सौ पचपन में एपीएमसी एक्ट था, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट मार्केट कमेटी। लेकिन जैसे जब देश आज़ाद हुआ था तो गरीब था, जो उच्च वर्ग के लोग थे वो उनको उपज का अच्छा दाम नहीं दे रहे थे। जो पहला है कृषि व्यापार वाणिज्य विधेयक, उसमें स, जो सरकार ने है मिडल मैन की भूमिका को ख़त्म करने के लिए कार्य किया है कि ताकि किसान को डायरेक्ट मुनाफा मिल सके। लेकिन किसान इसका विरोध इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर ये मिडल मैन ख़त्म कर देंगे, लोग अपनी मंडी में जाके, ये तो है कि ये बाहर जाके अपनी फसल बेच सकते हैं, लेकिन अगर APMC act in future आता है, इसको ख़त्म कर दिया जाता है एपीएमसी एक्ट को, तो किसानों का डायरेक्ट शोषण होगा, जो उद्योगपति होंगे उनका डायरेक्ट शोषण कर सकते हैं।
क्योंकि ऐसा पहले भी हुआ था बिहार में 2006 में वहाँ की सरकार ने एपीएमसी एक्ट को ख़त्म कर दिया था, प्रणाली को ख़त्म कर दिया था, जिससे किसानों का शोषण हुआ था बहुत। और जो दूसरा है मूल्य आश्वासन पर किसान समझौता और कृषि विधेयक 2020, इसमें सरकार ने ये था कि जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है उसके बेस पे इसे तैयार किया था कि लोग जो उद्योगपति हैं वो किसान की फसल को खरीद सकें और जो बेस रेट है उस पे किसान फसल की बुआई से पहले ही उसे खरीद लिया जाए, क्योंकि हम उत्तरी भारत में हमारी ज़्यादातर कृषि मानसून पर निर्भर करती है। अगर मानसून अच्छी नहीं होगी तो फसल भी अच्छी नहीं होगी और फिर किसान को उसका अच्छा दाम भी नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए सरकार ने इस प्रणाली को लागू किया था, लागू करने की कोशिश की है। और किसान इसका विरोध इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर उनकी बुआई से पहले ही उनकी फसल को खरीद लिया जाएगा तो इससे उनकी फसल का निजीकरण हो जाएगा। तीसरा है आवश्यक वस्तुओं पर संशोधन। इस ये 1955 में ही आया था। इसमें सरकार ने जमाखोरी और कालाखोरी को रोकने के लिए स्टॉक लिमिट रखी थी कि अगर आप स्टॉक करते हैं तो इतने परसेंट से ज़्यादा आप स्टॉक नहीं कर सकते हैं। और इसमें जैसे पहले ये करते थे कि जो बड़े बड़े उद्योगपति थे वो फसल खरीद के, उपज खरीद के, जैसे दाल तिलहन है तो इनको खरीद के स्टॉक कर लेते थे, लेकिन बाज़ार में जब इनके दाम बढ़ जाते थे तो फिर वो उनको बेचते थे, जिससे किसान को उनका मूल्य नहीं मिल पाता था। और अब किसान इसका विरोध इसलिए, लेकिन अभी सरकार ने इसकी लिमिट अनलिमिटेड कर दिया इसको, वो जो लिमिट थी वो हटा दी गई है। और किसान इसका विरोध इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इससे जमाखोरी और कालाखोरी को बढ़ावा मिलेगा, उन्हें उनकी उपज का सही दाम नहीं मिल पाएगा, इसीलिए किसान इनका विरोध कर रहे हैं।